देश में लोकसभा चुनाव की शुरुआत होने में मात्र कुछ ही दिनों का वक्त बाकी रह गया। चुनाव को लेकर अधिकतर राजनीतिक दलों ने अपना घोषणा पत्र भी जारी कर दिया है। इसी बीच सोमवार को सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी ने भी अपना चुनावी घोषणा पत्र जारी कर दिया। ऐसे में आज आपको भाजपा के चुनावी घोषणा पत्र के तीन बड़े ऐलान के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिसमें दूसरा ऐलान सबसे खास है। हालांकि इन तीन ऐलान को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि तमाम विपक्षी पार्टी और जनता भी भाजपा के नए ऐलान को भी जुमला ही बता रही है। लेकिन इस बार देखना दिलचस्प रहेगा कि इन तमाम घोषणा पत्र के ऐलान के बाद अगर भारतीय जनता पार्टी वापस सत्ता में आ पाती है तो क्या इन ऐलान को पूरा करेगी या फिर पिछले समय की तरह फिर से जुमला हो जाएगा। आइए चलते बात करते हैं पहले ऐलान के ऊपर। पहला ऐलान है महिलाओं के आरक्षण के ऊपर। भारतीय जनता पार्टी से पहले कांग्रेस पार्टी ने भी सत्ता में आने पर महिलाओं को आरक्षण देने का वादा किया है। कांग्रेस के इस ऐलान के बाद भाजपा ने भी mahila aarakshan के मुद्दे को अपने घोषणा पत्र में जगह दी है। भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र में लिखा है कि पार्टी संसद और विधानसभा में महिलाओं को 33% आरक्षण देने के लिए प्रतिबद्ध है। वहीं भारतीय जनता पार्टी और modi sarkar की दूसरा ऐलान जो है वो किसानों से संबंधित है। भारतीय जनता पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए जारी किए गए घोषणा पत्र में ग्रामीण क्षेत्र एवं किसानों पर विशेष ध्यान दिया। भाजपा ने सत्ता में वापस आने पर वर्ष 2022 तक किसानों की आय दोगुना करके वादा किया है। हालांकि modi sarkar का यह वादा 2014 के समय भी था। किसानों की आय के अतिरिक्त किसान क्रेडिट कार्ड पर मिलने वाले एक लाख रुपए के ब्याज को पाँच वर्षों तक कर्ज से मुक्त करने का ऐलान भी भाजपा के घोषणा पत्र में किया गया है। अब बात करें तीसरी बुनियादी सुविधाओं में सुधार का वादा पर। भारतीय जनता पार्टी ने सत्ता में आने पर बुनियादी सुविधाओं में सुधार लाने का वादा किया है। भाजपा ने अपने घोषणा पत्र में देश के प्रत्येक परिवार को पक्का मकान एवं LPG gas सिलेंडर उपलब्ध कराने का ऐलान किया है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने घोषणा पत्र में रेलवे क्षेत्र में सुधार लाने का वादा किया। इसके अतिरिक्त डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने की बात भी भाजपा के घोषणा पत्र में शामिल है। ऐसे में बड़ा सवाल ये भी उठता है कि इन्होंने नोटबंदी के समय ही कहा था कि हम डिजिटल लेन देन को बढ़ा देंगे, लेकिन क्या नोटबंदी फेल हो गई, जिसके कारण modi sarkar को एक बार फिर से डिजिटल लेन देन को अपने घोषणा पत्र में शामिल करना पड़ा।